बहरहाल इस क्वेश्चन को आप देख लें, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखें friends, for how many years a senator in Pakistan is elected? तो सिक्स ईयर जो है यहाँ दुरुस्त जवाब है, option D is right option, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखें, who takes oath from the prime minister in Pakistan? तो प्राइम मिनिस्टर से जो ओथ है वो लेता है प्रेसिडेंट, ठीक है, option D is right option. और प्रेसिडेंट से ओथ जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान लेता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखें friends, how many articles are there in nineteen seventy three constitution? तो two hundred and eighty, option D is right option, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखें और इस वीडियो का आखिरी question, who was the first president of Pakistan? तो पाकिस्तान के सबसे पहले जो सदर हैं वो सिकंदर मिर्ज़ा, ठीक है, option C is right option. और ये आखिरी गवर्नर जनरल भी थे, ये भी याद रखें, ठीक है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये छोटी सी काविश ज़रूर पसंद आई होगी। बस आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है, जो भी चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को ऑल पे रख लें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अगर अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक भी कर दें, एक अच्छा सा कमेंट्स भी कर दें, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है और हम आपके लिए इस किस्म की वीडियो बनाते रहते हैं। अपनी तैयारी को तेज़ तर कर दें इंशाअल्लाह। नेक्स्ट मंथ जो है वो आपके रिटन टेस्ट हो रहे हैं इंशाअल्लाह, बाईस से स्टार्ट हो रहे हैं, तकरीबन पच्चीस तक एंड हो जाएगी उनकी। तो अपनी तैयारी को जो है वो बेहतरीन से बेहतरीन बनाएं इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त है। अल्लाह ताला आपका हामी नसर वस्सलाम, अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद जावेद और आप देख रहे हैं Skill Master. आज पाकिस्तान स्टडीज़ के बहुत ही बेहतरीन सवाल आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। इससे पहले भी मैंने junior patrol officer और जितने भी motorway police की असामियाँ हैं उनके लिए पहला पार्ट अपलोड कर दिया, उसका उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहां जाके वॉच करें। ये सेकंड पार्ट है, क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट लेते हैं। How many article were there in nineteen fifty six constitution? दो सौ चौंतीस, option B is right option, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है हमारे पास, when was one unit established? Nineteen fifty five, ठीक है, option C is right option. Question number three देखें friends, when did Ayub Khan impose martial law in Pakistan? सात अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन, ठीक है, option A is right option. Question number four देखें friends, in which year Pakistan was separated? East Pakistan was separated, तो सोलह दिसंबर nineteen seventy one, option B is right option. Question number five देखें friends, in which year the Eight amendment in nineteen seventy three constitution was introduced? तो ये नाइनटीन एटी फाइव, ठीक है। Option D is right option. Question number six देखें friends, in which year eight amendment in nineteen seventy three constitution was repealed? तो nineteen seventy nineteen ninety seven, ठीक है। Option B is right option. Question number seven देखें friends, how many member of the National Assembly of Pakistan are? Three hundred and forty two. Option A is right option, ठीक है। uh, लेकिन इसमें ये याद रखें कि यहाँ के मतलब असेंबली में जनरल जो नशिस्तें हैं वो दो सौ बहत्तर हैं, साठ नशिस्तें औरतों के लिए मुख्तस हैं और दस नशिस्तें मिनॉरिटीज़ के लिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट देखें friends, what is minimum age limit for the presidential candidate in Pakistan? तो सदर के लिए कम से कम उम्र होना जो है वो पैंतालीस साल जो है वो ज़रूरी है। Option C is right option. Question number nine देखें friends, who does preside session of the Senate in Pakistan? Chairman Senate, ठीक है। Option B is right option. Question number ten देखें friends, what is the retirement age for the जज of the Supreme Court of Pakistan? Sixty five years. Option D is right option. Question number eleven देखें friends, when was All Indian National Congress established? अठारह सौ पचासी। Option A is right option. Question number बारह देखें, when did Urdu Hindi controversy occur? अठारह सौ सतासठ में और बनारस के मकाम पर, ठीक है, ये भी याद रखें, रिपीटेड क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखें, which province was divided into two parts in उन्नीस सौ पाँच? तो बंगाल की जो है वो तकसीम हुई थी उन्नीस सौ पाँच में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखें friends, when was Lucknow Lucknow Pact signed? तो ये उन्नीस सौ सोलह, वेरी सिंपल क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखें friends, who was the main leader of the Khilafat movement? Mohammad Ali Jauhar और इसके भाई भी थे इसके साथ शामिल शौकत अली। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखें friends, when did Quaid Azam present his fourteen points? Nineteen twenty nine, ठीक है। Option C is right option. Question number हमारे पास सेवनटीन है, what demand was put by Allama Iqbal in nineteen thirty at Allahabad address? Muslim state, ठीक है। Option B is right option.
Question number eighteen देखें friends, when was Indian Act implemented? Nineteen thirty five, ठीक है, option A is right option. Question number हमारे पास नाइनटीन है, by whom Pakistan resolution was presented? Maulvi Fazlul Haq, option C is right option. Question number twenty देखें friends, in which year All India Muslim League established? उन्नीस सौ छह, option D is right option. Question number twenty one देखें friends, who was the first Governor General of Pakistan? Quaid Azam Muhammad Ali Jinnah, option B is right option, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखें friends, who was the last Viceroy of India? तो लास्ट वायसराय जो थे वो लॉर्ड माउंटबेटन थे, जो कि मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को बर्रे-सग़ीर में आए, ठीक है। सबसे पहले जो थे वो लॉर्ड कैनिंग थे, ये भी याद रखें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखें friends, when was War of Independence fought? अठारह सौ सत्तावन, ठीक है, option B is right option. Question number चौबीस देखें friends, by whom Prime Minister is elected in Pakistan? तो नेशनल असेंबली, ठीक है, option A is right option. अगर बात की जाए सदर की तो नेशनल और सेनेट जो है वो दोनों से ही उसको इलेक्ट किया जाता है, ठीक है, दोनों ऐवानों से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखें, what is the term of the President of Pakistan? Five year, option B is right option. Question number twenty six देखें friends, who does issues ordinance in Pakistan? I think Prime Minister and his team, ठीक है।